नमस्कार मैं हूँ आपके साथ रोहत आईपियल 2022 की शुरवात 26 मार्स से होनी है 29 मई को फाइनल मुकाबला खेला जाना है लेकिन उससे पहले बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है दरसल चन्नेई सुपर किंग्स को आईपियल में बहुत बड़ा जटका लग सकता है और कप् महंद्र सिंग धोनी आईपियल से बाहर हो सकते हैं जी हां मेडिया रुपोर्ट्स के हवाले से खबर है कि महंद्र सिंग धोनी आईपियल के शुरवाती मैचेस स्यद ही खेल पाएं और उनकी कमर में दर्द है जिसकी वजा से वो रेस्ट पर हैं और उनको डॉक्टर्स ने मेडिया रिपोर्ट्स के हवाले से खबर ये है कि धोनी के कमर में लगातार दर्द बना हुआ है जिसके वजा से डॉक्टर्स ने उन्हें चार से पांच हपतों के लिए आराम बताया है ऐसे में अगर धोनी बाहर रहते हैं तो आईपियल के सुरवाती मैचेस वो जरूर मि इसकी आफिसियल पुस्टी नहीं की गई है ना ही CSK की तरफ से ना ही महेंदर सिंग धोनी की तरफ से लेकिन कहा ये जा रहा है कि जिस तरीके से उनकी कमर का दर्द लगातार बढ़ रहा है वो आईपियल मिस कर सकते हैं सुरवाती कुछ मैचेस में हालांकि वो प्रैक्टि कीपिंग करते हैं और वो लंबे समय तक भारत के विकेट कीपर रहे साथ में चन्नेज सुपर किंग की तो ऐसे में उनकी कमर का दर्द हमेशा बना रहा है इसी विकेट कीपिंग की वज़ा से और वो इसी के वज़ा से आईपियल के एक दो मुकाबले भी मिस कर चुके हैं उनकी जगापर सुरेश रायना ने उस वक्त कपतानी की थी अगर ऐसे में अगर महेंदर सिंग धोनी अब आईपियल के मुकाबले मिस करते हैं तो निश्यत तोर पर रविंदर जड़ेजा कपतानी करते हुए दिखाई देंगे लेकिन फिलहाल महेंदर सिंग धोनी आईप चाहर भी आईपियल से बाहर हो गए हैं और वो भी शुरवात में आपको खेलते हुए दिखाई नहीं देंगे क्योंकि उन्हें सेकेंट्री यर इंजूरी हुई थी जिसकी वजासे वो आईपियल खेलते हुए नहीं दिखाई देंगे ऐसे में चन्नेई को दो बड़े जल्दी ही वापस लोटे